हारू फीक्स सैमसंग M31S फ्लाइट मोट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर आप सभी का तिकिर आज योटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के दिवाइस में फ्लाइट को सवार्म प्राव को जाएगा तो दोस्तों में को कुछ सब्स बताने वालाओं जो भी दौस्तों भी दोस्ते करने के लिए तो उसके लिए दोस्तों आपको simply वीडियो जो है पूरा देखना है जो solution में आपको वतमगा उसको step by step आपको follow करना है आपकी device में and then दोस्तों आपका problem भी soft हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करे अगर आप online पेसा कामाना चाते है तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और यहाँ पर दोस्तों हम देखते हैं किसे इसको fix किया जा सकते हैं सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पर अपने device को restart कीजे रिश्टार्ट करने के बार अपना sim को जो ही eject करके insert करके देखिए ठीक है sim को बाहर पर निकालके उसको दुबारा से अंदर पर भरके देखिए और उसके बार flight mode enable करने की कोशिश करें connections के मदद से तो अगर दोस्तों आपका flight mode यहाँ पर on हो जाते हैं काम कर जाते हैं तो ठीए अगर आपको अभी भी problem आ रहा है तो back करे स्क सेटिंग पर क्लिक करके mobile password यहाँ पर भर दीजिए ठीक है mobile password भरने के बाद आपका नेट्रुक सेटिंग reset हो जाएगा उसके बाद चेक करके देखें अगर solve हो जाते problem ठीक है लेकिन अगर आपको अभी भी problem आ रहा है तो आप reset all setting पर क्लिक करें and reset setting पर क्लिक करके mobile password भर दी दोबारा से flight mode को enable करने के कोशिश करें ठीक है आपका problem solve हो जाना चाहिए अगर solve हो जाता है ठीक है अगर आपको अभी problem आ रहा है तो दोस्तों आप software को update कर लेना ठीक है software update करने के बाद दोस्तों इस तरीगेगा जो problem रहते हैं कि वह दोस्तों यहाँ पर fix हो जाते हैं तो software को update करें software update जैसे ही होगा दोस्तों आप flight mode को दुबारा से इनेवल करके देखेगा आपका problem solve हो चुका होगा तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है अपने flight mode not working problem solve कर सकते हैं ठीक है बाई इनी चांस मान लिजे दोस्तों यहाँ पर आप इभी आपका flight mode काम नहीं करें आपने सब कुछ solution किया software को भी update किया फिर भी problem आ रहा है तो general management पर जाए स्क्रॉल डाउन कीज़े रिसेट पर क्लिक कीज़ें factory data पर जाके आपको reset पर क्लिक करना है mobile password भरके आपको factory reset कर देना है factory reset करने के वाद दोस्तों definitely problem जो हो जा हूं